नमस्कार दोस्तों, हाल ही में एनटीए ने एक नोटिफिकेशन जारी किया है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं तेरह अप्रैल को ये नोटिफिकेशन जारी हुआ है और ये जो नोटिफिकेशन है, ये नोटिफिकेशन है NCET यानी कि नेशनल कॉमन एंट्रेंस टेस्ट। और ये जो टेस्ट है ये four year integrated teacher education programme के लिए है, यानी कि ITEP के लिए। आप लोग को पता ही होगा कि ITEP के तहत आप लोग चार वर्ष की डुअल डिग्री कोर्स, जिसे हम लोग कहते हैं ना BScbed, है ना, bscbed या फिर BA.B.ED, B.COM.B.ED, इन सारे पाठ्यक्रम में आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। और वो भी देश के प्रतिष्ठित जो संस्थान है, जैसे कि आपके सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं, स्टेट के यूनिवर्सिटीज़ हैं और इंस्टीट्यूशन जैसे कि IITs है यानी कि Indian Institute of Technology, NITs हैं जैसे कि National Institute of Technology, RIE यानी कि रीजनल इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन। तो ऐसे बेहतरीन इंस्टीट्यूशन में आपको पढ़ने का मौका मिलेगा दोस्तों, है ना। तो आप लोग इसका फॉर्म आप लोग जल्दी से भर दीजिए। आप लोग जाइए एनटीए की वेबसाइट पर और वहाँ पर आप लोग फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं पूरा फॉर्म भरने का जो शेड्यूल है वो यहाँ पर दिया हुआ है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, ये जो एग्जाम होने वाला है ये होगा सीबीटी यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा ये, और ये देश की 178 सिटीज में कंडक्ट की जाएंगी। यहाँ पर और भी देख सकते हैं आप लोग, 13 अप्रैल को ये ऑनलाइन फॉर्म भराना शुरू हो चुका है और ये 30 अप्रैल तक चलेगा दोस्तों। पेमेंट करने का जो आखिरी तारीख रहेगा वो भी 30 अप्रैल 2024 को रात के ग्यारह बज के पचास मिनट तक रहेगा। वही अगर हम लोग करेक्शन करने की बात करें, अगर आपकी जो एप्लीकेशन है उसमें कुछ गलतियां हो जाती हैं तो आप यहाँ पर 2 मई से 4 मई के बीच आप लोग करेक्शन कर सकते हैं अपने एप्लीकेशन में। उसके बाद है अनाउंसमेंट ऑफ, उसके बाद है announcement of the city of the exam, यानी कि एग्जाम सेंटर का जो, जो अनाउंसमेंट है, सिटी का अनाउंसमेंट है कि कब कब ये एग्जाम कहाँ कहाँ होगा। तो इसका जो लिस्ट आएगा वो आपका मई के अंत में आएगा, आखिरी सप्ताह में। एडमिट कार्ड आप लोग डाउनलोड कर पाएंगे अपने एग्जाम के 3 दिन पहले। और अगर हम लोग एग्जाम डेट की बात करें तो वो है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 12 जून 2024 बुधवार को। आंसर की कब आएगा इसका, इसमें पूरी तरीके से जानकारी नहीं दिया गया है। इसको अनाउंस किया जाएगा इस वेबसाइट पर, तो आप लोग इस वेबसाइट पर आप लोग बने रहिएगा, बार-बार 2-4 दिन में आप लोग विजिट करते रहिएगा। रिजल्ट के लिए भी सेम है, आप लोग देखिए बाद में ही मतलब इसको अनाउंस किया जाएगा, अभी मतलब इसका कोई निश्चित तारीख नहीं दी गई है इसमें।
आइए दोस्तों अब बात कर लेते हैं हम लोग इस एग्जाम की मीडियम के बारे में, यानी कि किन किन लैंग्वेजेस में इसे कंडक्ट किया जाएगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं भारत की, हमारे देश की जो तेरह मेन मुख्य जो लैंग्वेजेस हैं उसमें इसे कंडक्ट किया जाएगा, जैसे कि इंग्लिश, हिंदी, असमीज, बंगाली, गुजराती, कन्नड़ा, मलयालम, मराठी, ओडिया, पंजाबी, तमिल, तेलुगु, उर्दू, इन भाषाओं में इसे कंडक्ट किया जाएगा। चलिए अब थोड़ा सा हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पर कि एग्जाम के फीचर्स कैसे रहेंगे, कैसे इसका सिलेबस रहेगा, उसको हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो मोड ऑफ टेस्ट होगा, यानी कि जो एग्जाम होगा वो किस मोड में होगा, सीबीटी मोड में, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। ये कंप्यूटर के सामने ऑनलाइन आपको एग्जाम देना होगा। टेस्ट का पैटर्न अगर हम लोग देखें यहाँ पर तो बहुविकल्पीय प्रश्न रहेंगे। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन रहेंगे। मीडियम की अगर बात करें तो मैंने आपको पहले बता दिया है कि तेरह भाषाओं में ये पेपर छपेगी, ठीक है। उसके बाद हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं थोड़ा सा, यहाँ पर लैंग्वेज का देख लेते हैं कि लैंग्वेज में किस किस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं रीडिंग कंप्रिहेंशन है, यानी कि जो अनसीन पैसेज देते हैं ना, जिसमें आप लोग उसी में उत्तर वगैरह रहता है, उसी में से आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एक कहानी दिया रहेगा, उसी में से पढ़ के आपको उत्तर लिखना रहता है ना, उसी में प्रश्न दिया रहेगा, उसी में से छांट के आपको टिक लगाने रहेंगे, ठीक है। लिटरेरी एप्टीट्यूड कि कितना आप भाषा के बारे में जानते हैं, है ना, कितना आप लैंग्वेज सीखने में कितना आप अग्रसर हैं, उसके बारे में जानकारी लिया जाएगा। वोकेबुलरी के बारे में जानकारी लिया जाएगा, कितना आप जानते हैं, शब्दार्थ वगैरह पूछा जा सकता है, जैसे कि एंटोनिम्स, सिनोनिम्स वगैरह, है ना, मीनिंग्स वगैरह, ये सब पूछे जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर और देख सक-, और देख सकते हैं आप लोग यहाँ पर डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट रहेंगे, वो उसका सिलेबस जो रहेगा वो होगा आपका बारहवीं का लेवल का, ठीक है। इसमें आपके तीन डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट आपको चुनने रहेंगे, मैं आगे बताऊंगा उसको, यहाँ पर आगे दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए सिलेबस देख लेते हैं। और यहाँ पर, अ, जनरल टेस्ट का, तो जनरल टेस्ट में आपके जीके के क्वेश्चंस आएंगे, करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस आएंगे, जनरल मेंटल एबिलिटी जिसको हम लोग सामान्य मानसिक योग्यता हम लोग बोलते हैं, न्यूमेरिकल एबिलिटी संख्यात्मक प्रश्न रहेंगे, क्वांटिटिव, क्वांटिटिव रीजनिंग रहेगा, लॉजिकल एंड एनालिटिकल है ना, जिसे हम लोग तार्किक, तार्किक क्षमता बोलते हैं जिसे हम लोग, उसके बारे में भी रहेंगे। यानी कि जो आप लोग डीएड बीएड के में आप लोग जो एग्जाम देते हैं सेम वही सिलेबस लगभग इसका भी रहेगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं टीचिंग एप्टीट्यूड, तो टीचिंग एप्टीट्यूड में जैसे कि, अ, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं teaching of science, teaching of art, mathematics, performing art और लैंग्वेजेस, है ना, इन सब के बारे में कैसे इनको पढ़ाया जाता है, अ, थोड़ा सा बच्चों के बारे में यहाँ पर क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन, आप लोग इस वाले वेबसाइट में जाके अपना वहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, फॉर्म फिलअप कर सकते हैं।
चलिए अब हम लोग देख लेते हैं पैटर्न देख लेते हैं क्वेश्चन किस टाइप के आएंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं लैंग्वेज वन, लैंग्वेज वन में जैसे मान लीजिए आप चुन लेते हैं यहाँ पर हिंदी, ठीक है। लैंग्वेज टू में मान लो आप ले, ले लेते हैं इंग्लिश, ठीक है। अधिकतर तो ऐसे ही आप लोग चुनोगे। तो यहाँ पर दिया हुआ है सेक्शन वन और टू, वहाँ से आप लोग इसे चूज कर पाओगे। तो यहाँ पर सेक्शन वन और सेक्शन टू जो दिया हुआ है, जिस सेक्शन वन में आपका लैंग्वेज का सेक्शन है, वहाँ से आप लोग चूज कर पाएंगे। मैं आगे आपको दिखाऊंगा इसको, ठीक है। और लैंग्वेज टू को भी आप सेक्शन वन से चूज कर पाएंगे और सेक्शन टू से आप लोग जो स्पेसिफिक जो ये डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट है इनको चूज कर पाओगे, ठीक है। आगे हम लोग दिखाएंगे आपको। सबसे पहले इसको हम लोग समझ लेते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं लैंग्वेज वन का तेईस क्वेश्चन आएगा यहाँ पर, यानी कि ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन आएंगे। ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन में से आपको ट्वेंटी क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं। तीन क्वेश्चन जो रहेगा वो एक्स्ट्रा रहेगा, उसे आप लोग स्किप कर सकते हैं तीन क्वेश्चन को, ठीक है। उसके बाद है लैंग्वेज टू देखते हैं यहाँ पर। लैंग्वेज टू में भी यहाँ पर ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इसमें से ट्वेंटी क्वेश्चन आपको सॉल्व करने रहेंगे। टीचिंग एप्टीट्यूड का भी सेम है, इसमें भी ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन रहेंगे, नहीं हर सभी में तीन तीन क्वेश्चन एक्स्ट्रा रहेगा और यहाँ पर भी आपको बीस क्वेश्चन आपको सॉल्व करने रहेंगे। जनरल टेस्ट में भी आपको अट्ठाईस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इसमें से आपको ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन सॉल्व करने रहेंगे। वहीं अगर हम लोग देखें domain specific subject, domain specific subject का मतलब क्या है, जैसे कि देखिए आपने अगर बारहवीं में बायोलॉजी लेकर के पढ़ा हुआ है तो बायोलॉजी के साथ आपने बायो के साथ बायो पढ़ा होगा और फिजिक्स पढ़ा होगा और फिजिक्स के साथ आपने केमिस्ट्री भी पढ़ी होगी, है ना। तो ये तीनों सब्जेक्ट आपके क्या रहेंगे, डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट कहलाएंगे। इन सभी में अट्ठाईस अट्ठाईस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अट्ठाईस अट्ठाईस क्वेश्चन में से आपको पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन आपको सॉल्व करने रहेंगे, तीन तीन क्वेश्चन एक्स्ट्रा रहेगा, ठीक है। चलिए देखते हैं कि कौन कौन से सब्जेक्ट रहेंगे, कौन कौन से लैंग्वेज आप चूज कर सकते हैं। इसको आप लोग इस वाले लिस्ट में देख पाएंगे, यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों आप लोग। तो यहाँ पर देखिए बहुत सारे लैंग्वेजेस दिए हैं, वह यहाँ से आपको कोई भी दो लैंग्वेज चूज कर लेने हैं आपकी मनपसंद के, ठीक है। उसके बारे में क्वेश्चंस आपको फिर दिए जाएंगे। वहीं अगर हम लोग सेक्शन टू की बात करें यहाँ पर, तो इसमें डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट दिए हुए हैं जो कि आप बारहवीं क्लास में ग्यारहवीं क्लास में लेकर के पढ़ते हो। जैसे कि मान लीजिए आप मैथ्स के स्टूडेंट हैं तो हो सकता है आपने क्या लिया होगा, मैथ्स लिया होगा, मैथमेटिक्स और केमिस्ट्री लिया होगा, है ना। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये मैथमेटिक्स है और ये फिजिक्स, तो ये तीनों सब्जेक्ट आप लोग यहाँ से चूज कर लेंगे। सेक्शन थ्री में यहाँ पर टीचिंग एप्टीट्यूड है और सेक्शन फोर ये जनरल टेस्ट है जो कि मैंडेटरी सबके लिए कंपलसरी है, ये रहेगा ही रही सबके है, रहे, रहेगा ही रहेगा और इसको आप लोग चूज नहीं कर सकते, सबके लिए एक जैसा ही रहेगा।
तो दोस्तों इस डेट को आप लोग याद रखिए और जल्दी से जाकर के आप अपना फॉर्म फिलअप कर दीजिए। चलिए मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा फीस के बारे में बता देता हूँ यहाँ पर। तो देखिए जो जनरल के जो स्टूडेंट हैं, ठीक है, जनरल कैटेगरी के जो स्टूडेंट हैं उनको यहाँ पर चुकाने होंगे बारह सौ रुपये। वहीं अगर हम लोग बात करें ओबीसी की, ओबीसी या फिर ईडब्ल्यूएस, तो इन लोगों को चुकाने होंगे एक हज़ार रुपये। वहीं एसटी, एससी और दिव्यांग जो लोग हैं इनको चुकाने होंगे छः सौ पचास रुपये। ये आपके फीस रहेंगे दोस्तों। तो जल्दी से जाइए, अपना फॉर्म फिलअप कीजिए और अपने शिक्षक बनने के सपने को साकार कीजिए। अगर ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों, और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए मुझे दीजिए विदा। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।